ये राम मंदिर अयोध्या में जो बना है वो हमारे लिए सबसे बड़ा जीत है।
सारी तरफ जय श्री राम जय श्री राम का नारा।
जय श्री राम।
भगवान जहाँ पे उनका जन्म हुआ था वहाँ पे उनका मंदिर बन रहा है। इससे इससे ज़्यादा एक्साइटमेंट का बात हमारे हिंदू कल्चर के लिए कुछ नहीं हो सकता है।
भारत का बच्चा बच्चा जय श्री राम बोलेगा।
क्या कहिएगा मैडम?
जय श्री राम।
बहुत ज़्यादा विवाद हुआ था राम मंदिर को लेकर के, तो अयोध्या जाना है, तैयारी है, मन है कि हाँ भाई हम भी जाएं अयोध्या, राम मंदिर के दर्शन करें, राम जी का दर्शन करें, ऐसा मन है?
हाँ बिल्कुल, मैंने जॉब लगने के बाद ज़रूर जाएंगे वहाँ पे घूमने।
अभी राम मुद्दा बहुत ज़्यादा चर्चा में है, राम मंदिर का उद्घाटन भी 22 तारीख को है। अब ऐसे में लड़कियां क्या कहती हैं, इंस्टीट्यूट की छात्राएं जो स्कूल कॉलेज में पढ़ती हैं ये क्या कहती हैं और लड़के क्या कहते हैं, हम इसको लेकर के इस मिलेनियम इंस्टीट्यूट में आए हैं। राम मंदिर बन चुका है और उद्घाटन भी 22 तारीख को है, तो कितनी खुश हैं?
बहुत ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा?
बहुत ज़्यादा।
मतलब क्यों?
क्योंकि राम जो है वो हमारे इष्ट देव हैं, उनको हम बहुत आ, मानते हैं, एज एन आइडल देखते हैं, तो उनके जैसा डिसिप्लिन बॉय आज तक नहीं है और अगर उनका मंदिर बनता है तो उससे ज़्यादा बड़ा खुशी और हो ही क्या सकता है।
बहुत ज़्यादा विवाद हुआ था राम मंदिर को लेकर के, तो अयोध्या जाना है, तैयारी है, मन है कि हाँ भाई हम भी जाएं अयोध्या, राम मंदिर के दर्शन करें, राम जी का दर्शन करें, ऐसा मन है?
हाँ बिल्कुल, मैंने जॉब लगने के बाद ज़रूर जाएंगे वहाँ पे घूमने।
मतलब ऐसा तो मन्नत नहीं मांगी है कि ए भगवान जॉब लग जाए तब हम आएंगे आपके पास?
नहीं नहीं, ऐसा मन्नत कोई नहीं है, मतलब ऐसा है ना सोच कि जब जॉब लग जाए तो मैं भी घूमूँ और अपने फैमिली को भी घुमाऊँ।
घुमाऊँ। खुश है, राम मंदिर बन चुका है, उद्घाटन हो रहा है, पता है ना?
बहुत खुश हूँ।
Yes ma'am.
कितने तारीख को उद्घाटन है?
22 जनवरी को है।
हाँ, तो क्या कहिएगा?
और अ, इंडिया के अलग अलग जगह से अ, बहुत लोग आ रहे हैं जिनको इनविटेशन मिला है एंड I think अगर हम लोगों को भी चांस मिले तो फ्यूचर में ज़रूर जाएंगे। लेकिन अभी नहीं मिलेगा, हम लोग को इनविटेशन नहीं मिलेगा।
इनविटेशन नहीं मिलेगा हम लोग को।
मंदिर बन रहा है उससे मैं बहुत खुश हूँ।
अच्छा, सोशल मीडिया पर देखती हैं?
हाँ जी, देखती हूँ।
मतलब राम मंदिर जाना चाह रही हैं, अयोध्या जाना चाह रही हैं?
हाँ बिल्कुल जाना चाहती हूँ। मैं खुद हनुमान जी की भक्त हूँ और हनुमान जी भग, भक्त है अप, अपने राम श्री राम जी के, तो इसलिए मुझे बहुत खुशी हो रही है।
हाँ। बहुत खुशी है। अच्छा एक बात बताइए, राम मंदिर बन गया, उसके जगह मस्जिद बन जाता तो ज्यादा खुश होती?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। हम हिंदू हैं, हम सनातन धर्म को बहुत अच्छे से मानते हैं और राम जी हमारे गुरु हैं। हम अपने गुरु का जहाँ पे वो जन्म है, जहाँ पे वो जन्म लिए, जहाँ वो घर है, तो वो उनका वहाँ पे ही उनको नहीं शो किया जाएगा तो फिर कैसे पता चलेगा कि हमारे गुरु का घर कहाँ था, कहाँ नहीं, वो कहाँ रहे हैं।
तो ये राम मंदिर अयोध्या में जो बना है वो हमारे लिए सबसे बड़ा जीत है, भारत का, हमारे सनातन धर्म का सबसे बड़ा जीत है।
तो जाना चाहेंगी, घूमना चाहेंगी?
हाँ, ज़रूर। बाईस बाईस जनवरी को ही अगर इतनी भीड़ नहीं होती तो हम ज़रूर जाते, लेकिन इतनी ज़्यादा भीड़ है वहाँ पे कि अभी नहीं जा सकते, अभी बिल्कुल मौका नहीं मिलेगा, लेकिन फ्यूचर में ज़रूर जाएंगे, राम जी बुलाए तो ज़रूर।
हम लोग सब लोग बहुत खुश हैं। एज अ बिहारी हम बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल हाँ, एज अ बिहारी हम बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होते हैं बाकी लोगों के अकॉर्डिंग।
बिहारी।
तो ऑफ कोर्स हम बहुत खुश हैं कि हमारे राम जी का मंदिर बन रहा है। एंड है।
बन चुका है, बन चुका
यस मैम, बस उसका उद्घाटन होना बाकी है, पर अगर उद्घाटन होता है तो हम सब बहुत खुश होंगे। और अभी बहुत सारा उत्साह है, उत्साह है I mean social media पर आपको देखने को मिल रहा होगा, काफ़ी लोग बहुत ज़्यादा जो नहीं भी हैं हमारे धर्म से वो भी बहुत खुश हैं, वो भी दिखा रहे हैं कि हाँ हम
है। हिंदू हो या मुस्लिम हो सब लोग खुश हैं। बहुत मुस्लिम भाई नहीं खुश होंगे, कोई बात नहीं, मत खुश होइए, लेकिन भाई हम तो खुश हैं। अच्छा, कौन कौन जाना चाहेगा ये बताइए? सब लोग जाना चाहेंगे? जाना चाहेंगे?
जी हाँ।
पक्का?
हाँ।
मतलब क्या करिएगा मंदिर जाकर? क्या मंदिर का दर्शन, राम जी का दर्शन करेंगी? राम जी की भक्त है, पूजा वूजा करती हैं?
जी हाँ।
क्या कहिएगा मैडम?
जय श्री राम।
आप लोग क्या कहिएगा?
मैम बहुत अच्छा लग रहा है, ये मंदिर बन रहा है और ज़रूर हम जाएंगे।
मतलब माहौल में कुछ चेंजिंग दिख रहा है, माहौल शांत शांत, क्या लग रहा है?
पॉजिटिव एनवायरनमेंट
क्या सोशल मीडिया देखती हैं तो लगता है कि अरे वाह राम जी का भजन सुन रहे हैं, क्या बात है?
बहुत ज़्यादा।
बहुत खुश है, हाँ, क्या पॉजिटिव एनर्जी मिल रहा है कहीं राम जी का थोड़ा सा कहीं से?
बहुत।
यस मैम, चारों तरफ सोशल मीडिया पे फोटोज़, सॉन्ग्स, सारे तरफ जय श्री राम जय श्री राम का नारा एंड
हर घर में
एक ही रंग का बाजेगा, भारत का बच्चा बच्चा जय श्री राम बोलेगा।
भारत का बच्चा बच्चा, हाँ, यही चल रहा है।
हर जगह यही न्यूज़ चल रहा है।
कितना एनर्जी मिल रहा है ये बताइए?
बहुत पॉजिटिव एनर्जी है, क्योंकि हमारे भगवान जहाँ पे उनका जन्म हुआ था वहाँ पे उनका मंदिर बन रहा है। इससे इससे ज़्यादा एक्साइटमेंट का बात हमारे हिंदू कल्चर के लिए कुछ नहीं हो सकता है।
क्या बात है, क्या बात। आप बोलिए कुछ।
हम भी मैं भी बहुत खुश हूँ, वहाँ राम मंदिर बन रहा है। मुझे मुझे भी फ्यूचर में मौका मिला तो मैं ऑफ कोर्स वहाँ जाऊँगी।
बाईस तारीख, तेईस तारीख, चौबीस तारीख के बाद बिल्कुल मौका मिलेगा। आपसे बात कर लेती हूँ, आप छूट रही हैं, क्या बोलिएगा?
पहले लोग तो ज़्यादा वर्शिप नहीं कर पाते थे, लेकिन अब सब लोग मिलकर वर्शिप कर रहे हैं, तो इससे अच्छी बात हो ही नहीं सकती है।
अच्छा, ऐसा लग रहा है कि भाई हमारे समाज में कुछ चेंजिंग आएगा, आ, कहीं ना कहीं श्रद्धा बढ़ रहा है, हाँ, राम जी को लेकर के प्रेम बढ़ रहा है लोगों के अंदर। क्या?
यस मैम, बहुत
सारी लड़कियां जो हैं air hostess की तैयारी कर रही हैं, ट्रेनिंग कर रही हैं, और श्री राम जी सबके साथ हैं, आप लोगों के भी साथ रहें, आप लोग खूब तरक्की करें, खूब आगे बढ़ें, खूब नाम रोशन करें और एक बार जय श्री राम बोल ही दें।
जय श्री राम।
एक गाना है राम जी पे, वही गाना चाहूँगी।
राम जी से पूछे, राम जी से पूछे जनकपुर की नारी, बता द बबुआ, हो बता द बबुआ, लोगवा देत काहे गारी, बता द बबुआ। तोहरा से पूछूं मैं ओ धनुषधारी, तोहरा से पूछूं मैं ओ धनुषधारी, एक भाई गोर का है, एक भाई गोर का है, एक काहे कारी, बता द बबुआ, लोगवा देत काहे गारी, बता द बबुआ।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। तो ये चीज़ पता है कि नहीं भैया, अयोध्या में जो राम मंदिर बना है वो बिल्कुल सही बना है और बहुत अच्छा हुआ है। तो ये बहुत बड़ी बात है और सब लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं, हम भी बहुत खुश हैं। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जय श्री राम ज़रूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। नमस्कार।